किसी की मौत पे राजनीति नहीं होनी चाहिए, ये बात हम अच्छी तरह समझते भी हैं और हम इसका समर्थन भी करते हैं। लेकिन ऐसे केसेस में इस प्रकार से किसी और की मौत न हो जाए, इसकी चिंता करनी बहुत ज़रूरी है। इस नाते से आज मैं कुछ बातें आप सबके लिए करके आया हूं सामने। आप सभी जानते हैं कि कल एक व्यक्ति ने आत्महत्या जैसी बातें हमारे Delhi में आई हैं, लेकिन मैं मानता हूं ये आत्महत्या नहीं, हत्या है। कल हालांकि वो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता है, वो टिकट के दावेदार थे और ऐसा समाचार में आया कि उन्होंने आत्महत्या कर ली। मगर जिस प्रकार की सारे प्रमाण, बातें, साक्ष्य सामने आ रहे हैं, ये कहीं से आत्महत्या नहीं लगती है। उनका नाम संदीप भारद्वाज। मैं कल गुजरात में था और मुझे पता चला कि संदीप भारद्वाज नाम के एक व्यक्ति जो आम आदमी पार्टी से जिनको टिकट मिलने का सारा भरोसा दिया जा चुका था, जो आम आदमी पार्टी के फाउंडेशन के मेंबर हैं, वो आत्महत्या कर लिए हैं। और बातें पता चलती है कि उस जगह से जिनको टिकट दिया गया आम आदमी पार्टी के द्वारा, वो पैसे पर टिकट बेच दिया गया। और ऐसी स्थिति में संदीप भारद्वाज नाम के व्यक्ति इस आघात को सहन नहीं कर पाए और वो आत्महत्या कर लिए। हम सभी जानते हैं आत्महत्या के लिए मजबूर करना भी हत्या के ही समान होता है और ये पाप आम आदमी पार्टी के मुखिया ने किया है, ये पाप आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने किया है। ऐसी स्थिति में जो खबरें आ रही हैं, किसी अंजलि राय का नाम आ रहा है इसमें कि उनके बेटे को टिकट दिया गया जो पैसे से बेच दिया गया।
थोड़े समय पहले भी इस प्रकार की एक घटना आई जहां पर कि ऐसे ही टिकट बिक्री के आरोप के कारण Delhi के एक विधायक को आम आदमी पार्टी के लोग ही बहुत दौड़ा दौड़ा कर पीटते हुए नजर आए। हम ऐसी स्थिति की Delhi में कल्पना नहीं करते हैं, हम इससे बहुत चिंतित हैं। लेकिन अगर इस प्रकार से कट्टर ईमानदारी की बात करने के बाद इस प्रकार का भ्रष्टाचार, टिकटों की बिक्री और यहां तक कि लोगों को मौत के कगार तक पहुंचा देने की प्रक्रिया बातें आएंगी तो bharatiya janata party इस पे चुप तमाशा नहीं देख सकती। हमारे लिए Delhi के एक-एक व्यक्ति की सुरक्षा कंसर्न रखती है। हमें Delhi की खुशहाली हमारे लिए कंसर्न रखती है। ऐसी स्थिति में मेरा मन रो रहा है। मैं जब से ये समाचार सुना हूं, मुझे न खाना अच्छा लग रहा है, न पानी अच्छा लग रहा है। मैं देख रहा हूं कि ऐसे आम आदमी पार्टी के शीर्ष नेताओं की मानवता भी अंदर से मर चुकी है। उनको इस विषय पे बात करने की जगह, इस विषय पे कुछ कहने की जगह वो रटा रटाया स्क्रिप्ट लेकर के बैठ जाते हैं Delhi के लोगों के सामने। रटा रटाया स्क्रिप्ट लेकर बैठ जाते हैं Delhi की मीडिया के सामने। क्या हमारे Delhi के युवक, Delhi के लोग, Delhi में, Delhi के राजनीति में आगे जाने के लिए सोचने वाले लोग ऐसे ही मौत के कगार पे जाते रहेंगे? Arvind Kejriwal और उनके साथी संदीप भारद्वाज जैसे लोगों को ऐसे ही मौत के मुंह में पहुंचाते रहेंगे? ये मात्र bharatiya janata party या मनोज तिवारी के लिए चिंता का विषय नहीं होना चाहिए। ये चिंता आज पूरे Delhi के लोगों को करना पड़ेगा। अगर देश के कुछ लोग Delhi को समझते हैं, देखते हैं, उनको भी करना पड़ेगा। संदीप भारद्वाज आत्महत्या नहीं किया, बल्कि उनकी हत्या हुई है और इन सारे बातों से, प्रमाणों से हम अलग नहीं हो सकते हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि इस केस में एक उच्च स्तरीय जांच हो, न्यायिक जांच हो, जिस स्तर पे भी जांच हो, संदीप भारद्वाज की हत्या के तह में जाना पड़ेगा। Delhi को जाना पड़ेगा, Delhi के लोगों को इसका जवाब मिलना चाहिए।
ऐसी स्थिति में bharatiya janata party ये मांग करती है कि जो संदीप भारद्वाज की मौत हुई है, जिसको आत्महत्या का रूप दिया गया है, वो कई लोगों के द्वारा उसको आत्महत्या तक पहुंचाया गया है और इसमें कौन-कौन लोग शामिल हैं इसकी जांच होनी ही चाहिए। इसके लिए आज मैं आप सबके सामने बैठ करके और Delhi के लोगों की आवाज़ आप सब तक पहुंचा रहा हूं, उन सभी एजेंसीज तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं जो इसमें उच्च स्तरीय जांच के लिए आगे आ सकते हैं और हमें पूरा उम्मीद है कि न्याय मिलेगा।
जी प्रियंका।
लगा रहे हैं, मनीष सिसोदिया ने अभी पीसी की है और वो आप पर आरोप लगा रहे हैं कि अब आप साजिशों से ऊपर हत्याओं का मंसूबा बनाने लगे हैं। कल मनोज तिवारी ने Arvind Kejriwal को धमकी दी है, जिससे साफ हुआ है कि BJP Kejriwal की हत्या कराना चाहती है।
इसके लिए आपकी गिरफ्तारी की मांग भी कर रहे हैं वो लोग।
मैंने कल Arvind Kejriwal जी के सुरक्षा बढ़ा, सुरक्षा की चिंता की है। मैंने, मैं तो उनको चाहता हूं कि वो सुरक्षित रहे। जिस प्रकार से उनके विधायक पिट रहे हैं, जिस प्रकार से उनका एक कार्यकर्ता मौत के मुंह में समा गया है, ये सारी स्थितियां बड़ी चिंताजनक हैं। हमारा ट्वीट पढ़े, हम क्या लिखे हैं। और ये, ये जो आ, ये हत्या की और हत्या की धमकी की जो स्क्रिप्ट है ना, ये आम आदमी पार्टी की बहुत पुरानी है। ये सब देखिए हमारे पास क्या है, ये देखिए, ये सब के मनीष सिसोदिया जी का ट्वीट है, Kejriwal की हत्या करवाना चाहती है BJP.
डेट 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 डेट
किस डेट की है? ये 2019 में है।
डेट अलग अलग है।
ये, ये अलग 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 डेट है। तो ये तो हर साल खाली साल बदलता है, इनका आरोप यही रहता है।
स्क्रिप्ट वही।
अब हमें समझ में नहीं आ रहा है कि Arvind Kejriwal बार बार मनीष Kejriwal, मनीष सिसोदिया को जेल भेजने की बातें करते रहते हैं और मनीष सिसोदिया उनकी हत्या की भविष्यवाणी कर रहे हैं। ये उनका दोनों का आपस में क्या चल रहा है, ये हमारे समझ के बाहर है।
धन्यवाद।
जो बयान दिया था वो गलत था।
धन्यवाद। धन्यवाद।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं भाई, हम चाहते हैं सजा किसी को भी अगर उसके कुकर्मों की हो, पापों की हो, तो सजा न्यायालय दे। सड़क पे इन लोगों को सुरक्षित रखना बहुत आवश्यक है।
धन्यवाद।